सुषान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बहार निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्विउस पढ़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वो फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे आपने आपको बताऊंगी कि मुवी माफिय ने नाख की सिर्फ उनको बैंड किया था सिस्टेमाटिक जिसमेंटिलिंग कैसे कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइन आइटम आप इसले लिखते हैं क्योंकि आप जब जून लिखना होता ह आप को कि अंगेस्ट को इलीगल एक्शन ही लिए सकता क्योंकि आपका तो नाम ही नहीं लिखा मगर उसकी जो डिस्क्रिप्शन होती है जैसे मेरे बारे में लिखा जाएगा कि जिस लड़की के गुंगराले बाल है जिसको नैशनल आवर्ड मिला हुआ है साइकोटिक है इ सम्बर 2016 में मुंबई मीरा लिखता है कि सुषांत एक ट्रक ड्राइवर की तरह लगता है 22 फर्वरी 2019 को मुंबई मीरा लिखता है कि पार्टी में तमाशा करने के बाद सुषांत ने कांच की बॉटल एक डिरेक्टर के सर पे दे मारी 18 अक्टूबर 2018 को डियने लिखता है कि सुशान्त ने अपनी को एक्टर का रेप किया और वो मीटू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी ना जाने कितने अंगिनत जूट और यह जो बुद्धी जीवी जूर्लिस्ट है यह जो चील का हुए गिद है जो मुवी माफिया के पाले हुए है यह इसको मेंटल इमोशनल साइकोलोजिकल लिंचिंग को जनलिजम कहते हैं मेरे बारे में आस तक जो भी कहा गया मैंने कुछ निका लेकिन जब एक सोतंतरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई मैंने उस जर्नलिस्ट को कांफरंट किया आपको पता है उसी राचार सीनिय जर्नलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल्ड बनाई एलान किया गया कि इसकी फिल्म को बैंग किया जाए फ्लॉप किया जाए आप तीन हजार जर्नलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते हैं सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नही कि नेपो किड्स के बारे में यह क्यों नहीं लिखा जाता है तो यह अन्याये का फंदा किसी दिन आपके बच्चों के गले में लटका मिलेगा इसलिए जब तालियां बजएगी और सीठियां बजएगी तब आपको पता चलेगा कि क्या गुजरती होगी